Good morning all of you. आप सभी का हमारे YouTube channel maths lighthouse पर स्वागत है। हम शुरू करने जा रहे हैं आज algebra B A B S C first sem most important questions. कुछ क्वेश्चंस हम पहले कर चुके हैं, आज हम नेक्स्ट क्वेश्चंस को देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कौन सा है इस सीरीज के अंदर। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है verify cayley Hamilton theorem for the matrix A and compute A inverse where A is equal to this matrix. हमें यहाँ पे कैरी, cayley Hamilton theorem को वेरीफाई करना है और बच्चों cayley Hamilton theorem का प्रूफ भी मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आप उस प्रूफ को देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट के अंदर चैप्टर नंबर थ्री के अंदर जिसका नाम है characteristics equation of a matrix, तो वहाँ पर आपको उसका प्रूफ मिल जाएगा, तो आप प्रूफ वहाँ से कर सकते हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रूफ है, उसको नहीं छोड़ना है, आपको करके जाना है, ठीक है। या तो एग्जाम के अंदर प्रूफ मिलेगा आपको या फिर उसका एक क्वेश्चन मिलेगा, वेरीफाई cayley Hamilton theorem. अब ये आपकी किस्मत पे है कि आपको प्रूफ मिलता है या उसका क्वेश्चन मिलता है। तो आज हम इसका क्वेश्चन शुरू करते हैं, क्वेश्चन देखते हैं कैसे सोल्व करेंगे इसको। वेरीफाई cayley Hamilton theorem. तो सबसे पहले हमें क्या निकालना है इसका characteristic equation. तो characteristics equation of A is हमारे पास क्या होती है characteristic equation, A minus lambda I is equal to zero. ये हमारे पास characteristic equation होती है। हमें क्या करना है, जो डायगोनल एलिमेंट है उनमें से लैम्डा माइनस करके इस matrix को लिखना है, ठीक है, और उसका डिटरमिनेंट सोल्व करना है। तो चलो करते हैं। तो हमारे पास A minus lambda I is equal to ये बनेगा हमारे पास जीरो माइनस लैम्डा करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास minus lambda, one minus lambda, four minus lambda और बाकी टर्म हमारे पास एज इट इज रहेंगी। तो इसको लिख देते हैं यहाँ पे minus lambda zero one three one minus lambda zero minus two one four minus lambda is equal to zero. अब इस डिटरमिनेंट को सोल्व करना है, ठीक है। तो इसको सोल्व करने के लिए आप यहाँ पे डायरेक्ट इसको एक्सपेंड भी कर सकते हो और यहाँ पे ऑपरेशन अप्लाई करके भी इसको सोल्व कर सकते हो, ठीक है, ये आपकी चॉइस है। तो हम इसको एक्सपेंड कर देते हैं, expanding along R one, R one के अलोंग इसको एक्सपेंड करेंगे तो हमारे पास minus lambda into वन माइनस के लैम्डा और फोर माइनस के लैम्डा, ठीक है। देखो लैम्डा है तो ये कॉलम डिलीट होगा, ये रो डिलीट होगी, तो one minus lambda into four minus lambda और माइनस के वन की मल्टीप्लाई जीरो के साथ करेंगे तो जीरो, और सेकंड एलिमेंट लेंगे तो ये हमारे पास जीरो बनेगा, ठीक है, प्लस अब वन लेंगे हम तो यहाँ से कॉलम डिलीट रो डिलीट, तो थ्री की मल्टीप्लाई वन के साथ, तो यहाँ से हमारे पास आएगा थ्री, फिर minus two into one minus lambda और एक माइनस ये है, तो two into one minus lambda is equal to zero, ये हमारे पास बनेगा। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास जो इक्वेशन बनेगी वो लैम्डा क्यूब माइनस के five lambda square plus six lambda minus five is equal to zero, ये हमारे पास बनेगी और यही हमारे पास क्या है, characteristic equation, ठीक है। लैम्डा क्यूब माइनस के five lambda square plus six lambda minus के five is equal to zero, therefore characteristics equation is lambda cube minus के फाइव लैम्डा स्क्वायर प्लस सिक्स लैम्डा और minus five is equal to zero. अब हम करेंगे यहाँ पे cayley Hamilton theorem को वेरीफाई, और cayley Hamilton theorem होती क्या है कि every square matrix satisfies its characteristics equation. तो हर एक स्क्वायर matrix क्या करती है, अपनी characteristic equation को सेटिस्फाई करती है। तो हमने यहाँ पे characteristic equation बना दी है। अब हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले जो लैम्डा है ना इसके प्लेस पे ए करना है, ठीक है। तो ए करेंगे यहाँ पे इसके प्लेस पे, तो चलो करते हैं। To verify cayley Hamilton theorem, C A Y L Y, cayley Hamilton, H A M I T, cayley Hamilton theorem, ठीक है। तो हम क्या प्रूव करने करेंगे, we have to prove that is a cube minus के five a square plus six a minus के फाइव इंटू आई, ठीक है। matrix के अंदर जो कांस्टेंट टर्म था उसका हमने क्या लगा दिया, आई लगा दिया, आइडेंटिटी matrix, ठीक है। और लैम्डा के प्लेस पे हमने ए पुट कर दिया। तो सबसे पहले हमें ए की वैल्यू निकालनी पड़ेगी ए क्यूब की, तो ए क्यूब निकालेंगे उससे पहले ए स्क्वायर निकलेगा। तो नाउ ए स्क्वायर, इसको नाम देना चाहिए आप इक्वेशन नंबर वन, तो वो भी दे सकते हो, ठीक है। तो चलो इसको इक्वेशन वन दे देते हैं नाम। तो A square is equal to A multiply A, और ए matrix हमारे पास है zero zero one three one zero minus two one four, same यहाँ पे zero zero one three one zero और माइनस टू वन फोर, ये हमारे पास matrix गिवन थी, ठीक है। हम क्या करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई, देखो मल्टीप्लाई करनी आपको आती है, रो बाई कॉलम हम मल्टीप्लाई करते हैं, इस साइड से रो इस साइड से कॉलम, ठीक है। First row first column, first row second column, first row third column.
फिर second row first column, second row third, second, second row third, ठीक है। इस प्रकार से मल्टीप्लाई करते हैं। तो मल्टीप्लाई करनी आई थिंक आपको आती है, आप ट्वेल्थ क्लास से मल्टीप्लाई सीखते आ, आ रहे हो, ठीक है। तो two one four three one three minus five five और फोर्टीन, ठीक है। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैंने डायरेक्ट यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। मल्टीप्लाई आप कर लेंगे, मुझे पता है, आपको विश्वास है मुझे। तो अब निकालते हैं ए क्यूब। ए क्यूब कैसे लिखेंगे हम, ए स्क्वायर इंटू ए। अब ए स्क्वायर की वैल्यू तो हमने अभी निकाली है, that is minus two one four three one three minus five five fourteen. और ए matrix की वैल्यू हमारे पास गिवन है, that is zero zero one three one zero minus two one four. अब इनकी मल्टीप्लाई करते हैं, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा ए क्यूब का वो आता है माइनस के five five fourteen minus three four fifteen minus thirteen nineteen और फिफ्टी वन। ये हमारे पास आ चुके हैं ए क्यूब। अब देयरफॉर इक्वेशन वन बिकम्स, अब ये वैल्यूज हमें कहाँ पुट करने हैं, इक्वेशन नंबर वन के अंदर, ठीक है। तो इक्वेशन वन के अंदर जब हम वैल्यूज पुट करते हैं तो देयरफॉर हमारे पास जो A cube minus five A square plus six A minus five I, तो ये हमारे पास बनेगा ए क्यूब की वैल्यू अभी हमने निकाली है, that is minus five five fourteen minus three four fifteen minus thirteen nineteen fifty one, ठीक है, माइनस के फाइव टाइम ए स्क्वायर की वैल्यू, ए स्क्वायर की value minus two one four three one three और माइनस फाइव फाइव फोर्टीन, ये हमारे पास वैल्यू है। और प्लस सिक्स ए की वैल्यू ए matrix की, दैट इज हमारे पास zero zero one three one zero minus two one four minus five one zero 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 one zero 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 one. इसको जब हम सिंप्लीफाई करते हैं तो देखो माइनस फाइव और minus minus plus five to जा टेन, यहाँ से जीरो आएगा और ये minus five minus five minus five that is minus ten और यहाँ से प्लस टेन, तो यहाँ से हमारे पास जो आंसर आएगा जीरो आएगा। इसी प्रकार सभी से आंसर हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पे जीरो आएगा। तो यहाँ पे हमारे पास जो cayley Hamilton theorem है वो वेरीफाई हो चुकी है, that is A cube minus के five A square plus six A minus के five I is equal to zero, ठीक है। Hence cayley Hamilton theorem Theorem is verified. देखो एक काम तो हमने यहाँ पे कर दिया कंप्लीट। अब नेक्स्ट काम हमारे पास कंप्यूट ए इनवर्स। अब हमें ए इनवर्स फाइंड करना है। अब देखो ए इनवर्स फाइंड करने के लिए हम अलग से नहीं करेंगे इसकी, किसका एडजॉइंट निकालेंगे, फिर डिटरमिनेंट निकालेंगे, फिर उसको डिवाइड करेंगे, इस टाइप से हमें काम नहीं करना है। हम काम कैसे करेंगे, यहाँ पे जो इक्वेशन हमने निकाली है इज इक्वल टू जीरो, हम इसी इक्वेशन का यूज करेंगे। देखो कैसे यूज करेंगे हम, टू फाइंड ए इनवर्स। तो ए इनवर्स फाइंड करने के लिए हमारे पास इक्वेशन दी हुई है ए क्यूब माइनस के फाइव ए स्क्वेयर प्लस के सिक्स ए माइनस के five I is equal to zero. तो यहाँ से पावर को कम करना है, ठीक है, ए इनवर्स तक हमें जाना है। तो क्या करेंगे आप, प्री मल्टीप्लाई करते हैं, pre multiplying by A inverse. तो यहाँ पे ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए इनवर्स इंटू ए बनेगा यहाँ पे हमारे पास। देखो मैं एक लिख के दिखाता हूँ आपको, ए इंटू ए स्क्वेयर, जो ए क्यूब है इसको लिख सकते हैं हम A into A square minus के five A inverse into A into A, इसको हमने लिख दिया plus six A inverse into A minus के five A inverse I is equal to side करेंगे तो जीरो। तो ए इनवर्स ए की वैल्यू हमारे पास होती है आई के इक्वल, तो आई इंटू ए स्क्वेयर वापस हमारे पास आ जाएगा ये ए स्क्वेयर, ठीक है, ये प्रॉपर्टी आपको पता है। तो माइनस के सेम यहाँ से फाइव ए प्लस के सिक्स आई माइनस के ए इनवर्स आई हमारे पास ए इनवर्स के इक्वल रहेगा इज इक्वल टू जीरो। देखो हमारे पास रिजल्ट होता है A inverse into A I के इक्वल होता है, ठीक है, और ए इनवर्स इंटू आई ये हमारे पास ए इनवर्स के इक्वल ही होता है। इस रिजल्ट का हमने यूज किया तो हमारे पास यहाँ पे A square minus five A plus six I और minus five A inverse is equal to zero matrix, ये हमारे पास बचा। तो यहाँ से ए इनवर्स की वैल्यू इस टर्म को लेफ्ट साइड रखेंगे और बाकी टर्म को राइट हैंड साइड पहुंचा देंगे हम। तो यहाँ से हमारे पास जो ए इनवर्स निकल के आएगा वो आता है one by five A square minus A plus six by five upon I. तो ए स्क्वेयर की वैल्यू हमारे पास ये आ चुकी है, ये हमारे पास इक्वेशन बन चुकी है ए इनवर्स की, सॉरी, ठीक है। इस इक्वेशन के अंदर हमें ए स्क्वायर की वैल्यू पुट करनी है, ए की पुट करनी है और आई की वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। तो A inverse is equal to हमारे पास one by five A square की value minus two one four three one three minus five five fourteen minus zero zero one three one zero minus two one four plus six upon five plus six upon five that is one zero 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 one zero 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 one. ठीक है, जब हम इसको सोल्व करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, देखो ये हमारे पास वन बाई फाइव की मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे, इसके साथ भी, इसके साथ भी, सभी एलिमेंट्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, जो आएगा आंसर उसमें से कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिर जो आएगा उसमें प्लस कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट हमारे पास यहाँ से आएगा उसको ऐड करेंगे। तो सोल्व करने के बाद हमारे पास यहाँ से जो आंसर निकल के आता है वो, वो आता है हमारे पास one by five four one minus one minus twelve two three five zero zero. ये हमारे पास यहाँ से इसका आंसर निकल के आता है। दैट इज ये हमारे पास किसकी वैल्यू है, ए इनवर्स की। तो A inverse is equal to one by five four one minus one minus twelve two three five zero zero. देखो एलसीएम लेके ऐड करना ये काम तो बिल्कुल बच्चों का काम है, ये काम आसानी से आप कर सकते हो। ठीक है, तो इसी के साथ हमारे यहाँ पे क्वेश्चन फिनिश होता है। इसके बाद देखते हैं हम next question. Question number two, find the minimal polynomial of matrix A. A matrix हमारे पास है, इसके हमें minimal polynomial फाइंड करनी है and show that it is derogatory, और इसको derogatory भी शो करना है। तो चलिए करते हैं फाइंड minimal polynomial. तो उसके लिए भी हमें क्या निकालनी पड़ेगी यहाँ पे, characteristic equation. ठीक है, तो सोल्व करते हैं इसको। ए matrix हमारे पास है, गिवन है, इसको लिख, लिखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ए माइनस के लैम्डा आई, मैं डायरेक्ट ये निकाल देता हूँ यहाँ से, characteristic polynomial निकालता हूँ। ठीक है, ए माइनस लैम्डा आई, तो यहाँ पे जो डायगोनल एलिमेंट है यहाँ पे इनको क्या करेंगे, five minus lambda, four minus lambda, minus two minus lambda. Diagonal elements में से लैम्डा को माइनस करेंगे और बाकी के एलिमेंट्स को सेम लिखेंगे। माइनस के one, four minus lambda, two, three, minus six, minus two, minus lambda. और अभी इस पॉलिनोमियल को हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। आप चाहो तो डायरेक्ट भी सोल्व कर सकते हो, चाहो तो आप इसको ऑपरेशन से अप्लाई करके सोल्व कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री से R three plus R two, इनकी रो को हम ऐड करेंगे आर थ्री के अंदर। क्या करना, रो को हम ऐड करेंगे R three plus R two, इसमें इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे टू बचेगा, इसमें इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पे माइनस टू माइनस लैम्डा, और यहाँ पे ऐड करेंगे तो हमारे पास बचेगा यहाँ पर minus two, two minus lambda, ये हमारे पास है। तो ऐड करते हैं तो हमारे पास सिंप्लीफाई होके जो आंसर आता है माइनस टू माइनस लैम्डा, ये हमारे पास आता है यहाँ पे। यहाँ पे हमारे पास सॉरी एक सेकेंड माइनस फोर आएगा यहाँ पे, ये माइनस फोर, ठीक है, कोई नहीं, हो जाती है मिस्टेक छोटी छोटी। तो अब चलो ऐड करते हैं, तो हमारे पास five minus lambda minus six minus six minus one four minus lambda two two minus two minus lambda और माइनस टू माइनस लैम्डा, ये हमारे पास आया यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, यहाँ पे सी टू पे ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, तो सी टू पे C two minus C three, तो इक्वल टू में हमारे पास यहाँ पे बनेगा फाइव माइनस लैम्डा। देखो सिक्स माइनस सिक्स करेंगे तो जीरो बन जाएगा ना, ऑपरेशन सी टू पे अप्लाई है, ध्यान रखना। इसमें से इसको माइनस करना है तो जीरो, तो थर्ड वाला तो एज इट इज रहेगा, minus one two minus lambda two two zero minus two minus lambda, ये हमारे पास है। अब करते हैं इसको एक्सपेंडिंग अलोंग सी टू, देखो दो जीरो बन चुके हैं हमारे पास, तो इसके अलोंग इसको एक्सपेंड कर देंगे, एक्सपेंडिंग अलोंग सी टू, तो यहाँ से हमारे पास बचता है minus two minus lambda into में हमारे पास यहाँ पे आएगा ये column delete row delete, five minus lambda into five minus lambda into minus two minus lambda और minus minus plus six two जा ट्वेल्व। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास जो आंसर आता है लैम्डा माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है, ये हमारे पास था, तो यहाँ से लैम्डा माइनस टू का स्क्वायर लिख दिया हमने इंटू लैम्डा माइनस वन। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास ये टर्म बन के आती है, राइट। इसके बाद जो characteristic equation है, यही हमारे पास characteristic equation क्या बनेगी, इक्वल टू जीरो लगा देंगे। Characteristic equation is lambda minus two का square into lambda minus one is equal to zero, ठीक है। तो हमने characteristic equation निकाल ली, इक्वेशन निकल गई तो यहाँ से इसके रूट भी निकलेंगे, तो लैम्डा इज इक्वल टू दो रूट तो यहाँ से आएंगे, that is two comma two, और एक रूट यहाँ से आएगा वन आएगा, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ चुके हैं, आर characteristic roots, ये हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक रूट बन चुके हैं, ठीक है। तो हमें पता है जो कैरेक्टरिस्टिक रूट है उनमें से एक रूट क्या मिलेगा, characteristic polynomial, उसका सॉरी minimal इक्वेशन का रूट मिलेगा, ठीक है। तो चलो करते हैं यहाँ से, we know that each characteristic root of A is also root of its minimal equation.
Therefore one and two are also roots of minimal equation. जो वन एंड टू होंगे हमारे पास वो मिनिमल इक्वेशन के भी रूट्स होंगे, ठीक है। देखो टू, टू टाइम आया हुआ है तो हम यहाँ से एक टाइम लेते हैं। सबसे पहले इसको चेक करते हैं कि स्मॉलेस्ट हमारे पास क्या ये हमारे पास जीरो आता है, सेटिस्फाई करता है ए को, तो ठीक है, सेटिस्फाई नहीं करता है तो फिर हम टू की पावर टू ले लेंगे, ठीक है। तो वन एंड टू आल्सो हमारे पास क्या है, रूट है मिनिमल इक्वेशन के। तो लेट करते हैं minimal equation, let M x, M of x be the minimal polynomial of A. एक ही हमारे पास क्या है, minimal polynomial है, ठीक है, minimal polynomial है तो therefore x minus two and x minus two must be the factor, root है तो फैक्टर तो होंगे, must be the factor of M x, ठीक है। फैक्टर्स हमारे पास एम एक्स के हो चुके हैं। तो सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, चेक करेंगे। तो x minus two into x minus one, तो यहाँ से हमारे पास x square minus three x plus two. तो अब इसके अंदर हमें क्या करना है, एक्स के प्लेस पे ए पुट कर देना है, ठीक है। तो we check x square minus three x plus two is satisfied by a और नॉट, ए के द्वारा सेटिस्फाई होती है या नहीं होती है, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। ये इक्वेशन हमारे पास ए इसको सेटिस्फाई करता है या नहीं करता है, ए सेटिस्फाई करता है तो हमारे पास यही हमारे पास क्या बन जाएगी, minimal polynomial बन जाएगी, ठीक है। तो हमें क्या निकालना, अब देखो यहाँ पे एक्स आया हुआ है तो एक्स का स्क्वायर दैट इज ए का स्क्वायर हमें निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे ए का स्क्वायर निकालते हैं। Now a square is equal to, तो ए की वैल्यू हमारे पास five minus six minus six minus one four two three minus six minus four, ये हमारे पास गिवन थी। तो इसी को फिर से लिख देते हैं, five minus six minus six minus one four two three minus six minus four. अब इनके करते हैं मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई करने आपको आती है, आप इजीली इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्स और प्लस वन दैट सिक्स वन जा सिक्स, और फिर माइनस सिक्स की मल्टीप्लाई थ्री से, तो हमारे पास यहाँ पे बचता है थर्टीन। इसी प्रकार से माइनस एटीन माइनस एटीन, Minus three, ten, six, nine, minus eighteen और माइनस फोर्टीन, ठीक है, मल्टीप्लाई आप कर लेंगे। तो therefore a square minus three a plus two a. अब हम इसको सोल्व करके चेक करना है कि ये जीरो बनाता है या नहीं बनाता। बनाता है तो हमारे पास characteristic polynomial sorry minimal polynomial आ जाएगी, माइनस एटीन माइनस एटीन, ठीक है, minus three ten six nine minus eighteen minus fourteen, minus three time, three time of a, a की value five minus six minus six minus one four two three minus six minus four और प्लस में two time identity matrix one zero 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 one zero और जीरो जीरो वन। अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, इसको सोल्व करेंगे। तो इसको जब सोल्व करते हैं हम तो हमारे पास जो आंसर आता है इसको सोल्व करने के बाद वो zero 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 ये आता है हमारे पास, दैट इज एक जीरो matrix आती है, ठीक है। तो matrix ए ने क्या कर दिया, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दिया, ठीक है। तो matrix A satisfies the equation, satisfies the equation x square minus 3x plus 2 is equal to 0. Hence m of x is equal to x square minus 3x plus 2 is minimal polynomial. इसने सेटिस्फाई कर दिया तो हमारे पास क्या बन चुकी है, minimal polynomial बन चुकी है, ठीक है। अब चेक, चेक करते हैं इसकी डिग्री। जो डिग्री है हमारे पास minimal polynomial की कितनी डिग्री है, टू डिग्री है। और ये डिग्री हमारे पास जो ए matrix है उसके डिग्री से, उसके ऑर्डर से क्या है, लेस है। देखो ए matrix का ऑर्डर कितना हमारे पास, थ्री ऑर्डर की matrix दी हुई है और इसका ऑर्डर हमारे पास टू है, तो इसका जो हमारे पास डिग्री है वो क्या है, लेस है। Since degree of M X is less than the order of A, therefore A is derogatory. जो इसकी डिग्री आई है हमारे पास वो लेस आ चुकी है, तो हमारे पास जो ए matrix है वो कैसी है, derogatory matrix है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन।
Question number three, find the value of k such that the system of equations x plus ky plus 3z is equal to 0, 4x plus 3y plus kz is equal to 0, 2x plus y plus 2z is equal to 0 has a non-trivial solution. इस इक्वेशन के अंदर हमें k की वैल्यू फाइंड करनी है कि किस वैल्यू के लिए इस इक्वेशन का नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन है। तो चलो इसको सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो ये सिस्टम ऑफ इक्वेशन दी हुई है इन इक्वेशंस को matrix फॉर्म में लिखेंगे। तो इक्वेशंस इन matrix फॉर्म, ठीक है, ये हमारे पास matrix फॉर्म क्या होती है, A X is equal to B. तो ए की वैल्यू यहाँ से कैसे निकलेगी, जो कोफिशिएंट है ना एक्स वाई जेड के, वो हमारे पास ए matrix बन जाएगी। तो वन यहाँ से k three four three k two one two, ठीक है, ये हमारे पास matrix बन गई। और एक्स matrix हमारे पास जो यहाँ पे वेरिएबल यूज हुए हैं that is X Y Z, X Y Z, X Y Z. तो X Y Z is equal to right hand side भी हमारे पास क्या बी की वैल्यू जीरो जीरो जीरो, ठीक है, ये हमारे पास वैल्यूज है zero zero zero. Okay, now A X, अब हमें क्या निकालना है, A X is equal to zero हमारे पास matrix बन चुकी है। इस matrix को अब हम ए matrix की हेल्प से सोल्व करेंगे यहाँ पे। तो A is equal to one k three four three k two one two, ये हमारे पास matrix है। यहाँ पे अप्लाई करते हैं हम ऑपरेशंस और इसको बनाते हैं रो एक्लोन फॉर्म, ठीक है, रो एक्लोन फॉर्म के अंदर इसको क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। अब देखो ऑपरेशन लगाएंगे उससे पहले हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे इसको इंटरचेंज कर लेते हैं। तो ऑपरेशन अप्लाई करता हूँ R one interchange R three, तो इंटरचेंज करेंगे तो हमारे पास ये बनेगा, देखो वन के थ्री है तो नीचे आ जाएगा, ऊपर जाएगा हमारे पास two one two, two one two, four three के second row as it is और थर्ड रो वन के थ्री, ठीक है। इसके बाद ऑपरेशन अप्लाई करते हैं यहाँ पे हम आर टू इसको जीरो बनाना है इसकी हेल्प से, ठीक है, आर थ्री इसको जीरो बनाना है इसकी हेल्प से, तो बनाते हैं तो आर टू माइनस के टू आर वन और दूसरा operation R three minus one by two R one. देखो बच्चों यहाँ पे जो थर्ड सेकंड ऑपरेशन अप्लाई किया है, आप क्या करोगे, आप ये सोचते होंगे कि टू को टू से मल्टीप्लाई कर दे, इसको डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट कर दे, आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आपका, लेकिन जो मेथड होगा वो गलत होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये ऑपरेशन होता है इस साइड, इस पे हम कुछ भी अप्लाई नहीं करते हैं, जो भी करते हैं वो यहाँ पे करते हैं राइट हैंड वाले पे, ठीक है। तो चलो इसको अप्लाई करते हैं यहाँ पे, तो हमारे पास जो ए matrix बनेगी वो किसके इक्विवेलेंट हो जाएगी, टू वन टू, ये तो हमारे पास सेम रहेगा, ये जीरो बन जाएगा, जीरो जीरो, यहाँ पे one k minus four k minus one by two and two, ठीक है। इतना काम हमने कर लिया। अब यहाँ से भी एक जीरो बनाना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो इस टर्म को जीरो बनाना है यहाँ से, तो इसको जीरो कैसे बनाएंगे, आर थ्री में से इसी को आर टू टाइम कर देंगे, ठीक है, इसी को आर टू टाइम करेंगे। तो चलो करते हैं यहाँ पे R three minus k minus one by two R two, ठीक है, ये काम हमने कर दिया। तो ए matrix जो हमारे पास बनेगी वो two one two zero zero one k minus four zero nine by two k minus k square, ये हमारे पास यहाँ पे बन करके आया है, ठीक है। और नॉन ट्रिवियल का मतलब क्या है, जो उसकी रैंक होगी वो थ्री के इक्वल नहीं होगी, थ्री से लेस होगी उसकी रैंक, ठीक है। तो for non trivial rank of A less than three, तो रैंक थ्री है, ये पॉसिबल कब होगी, that is nine by two k minus k square is equal to zero. अगर ये वैल्यू जीरो हो जाएगी तो इसकी रैंक क्या हो जाएगी, थ्री से कम हो जाएगी इसकी रैंक। तो इस वैल्यू को हमने क्या किया, जीरो के इक्वल पुट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, तो nine k minus two k square is equal to zero, तो के कॉमन निकालते, k into nine minus two k. अब यहाँ पे बच्चे कुछ गलती करेंगे, वो क्या करेंगे, के कॉमन निकाल के के को यहाँ से गायब कर देंगे, बिल्कुल बोलेंगे सर कॉमन निकाल दिया वो तो गायब हो गया। बच्चों क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, के स्क्वायर के अंदर क्वाड्रेटिक इक्वेशन की क्या होता है, दो रूट्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से एक तो हमारे पास के इज इक्वल टू जीरो आएगा और nine minus two k is equal to zero. इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास यहाँ से क्या आता है, k is equal to two k उस साइड गया तो नाइन बाई टू। तो यहाँ से के की हमारे पास दो वैल्यूज आ चुकी हैं, जीरो और नाइन बाई टू, ठीक है। हमें यहाँ पर यही सोल्व करना था। आई होप आपको समझ आया होगा। मिलेंगे फिर जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक इस वीडियो को शेयर कीजिए, एंजॉय कीजिए। तब तक के लिए bye bye, take care, see you, thank you for watching.